हमें सर इतने महीने हो चुके हैं या इतना टाइम हो चुका है रीडिंग करते हुए, इंग्लिश के क्वेश्चन अटेम्प्ट करने जाते हैं तो हमारी नेगेटिव मार्किंग और ज़्यादा हो जाती है। जो चीज़ें मैं आज आपको यहाँ बताऊंगा पूरे यूट्यूब पे आपको कहीं भी और देखने को नहीं मिलेंगी।
भाई और हमारे
तो एक बात की मैं गारंटी लेने के लिए तैयार हूँ, आपका Reading Comprehension वाला पोर्शन बहुत अच्छा हो जाएगा और आप वापस आके बताएंगे कि सर इस Reading Comprehension की वजह से अब हमारा इंग्लिश में भी स्कोर इंप्रूव होने लग गया। हे गाइस, कैसे हैं आप सभी? सो गाइस, आज के वीडियो में एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं, या बोले तो शायद ये सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा बहुत सारे बच्चों के लिए, that how to improve reading comprehension. Guys, मैं जब आप लोगों के कमेंट्स पढ़ता हूँ वीडियोस के नीचे या अलग अलग जगहों पे इंस्टाग्राम, टेलीग्राम पे आप लोगों के मैसेज देखता हूँ, तो एक चीज़ जो सबसे कॉमन रहती है वो ये कि सर हमारा इंग्लिश का स्कोर इंप्रूव नहीं हो रहा, या सर हमें इंग्लिश में कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा, हमारी इंग्लिश में एक्यूरेसी नहीं आ रही, हमें सर इतने महीने हो चुके हैं या इतना टाइम हो चुका है रीडिंग करते हुए, इंग्लिश के क्वेश्चन अटेम्प्ट करने जाते हैं तो हमारी नेगेटिव मार्किंग और ज़्यादा हो जाती है और हमारे नंबर और कम हो जाते हैं। सो गाइस, ये जो मेन प्रॉब्लम है ये मेजरली ना हमें तीन टॉपिक्स की वजह से होती है। सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक तो Reading Comprehension है ही, इसके साथ एक टॉपिक है पैराजम्बल और एक टॉपिक है क्लोज टेस्ट। मेजरली ये तीन टॉपिक्स हैं जिसमें बच्चों को सबसे ज्यादा प्रॉब्लम होती है। तो आज बात करते हैं सबसे पहले और सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक की, Reading Comprehension. अब देखो ये टॉपिक कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये मुझे शायद आप लोग को बताने की जरूरत नहीं होनी चाहिए, because prelims में थर्टी में से टेन मार्क्स मतलब एग्जैक्टली आपका thirty three point three three percent marks अकेले आता है Reading Comprehension से। और अगर मेंस की बात करें तो मेंस में आपको सीधे सीधे तीन से चार Reading Comprehension देखने को मिलते ही मिलते हैं। मतलब इंपॉर्टेंस बहुत बहुत ज्यादा है, तो इस पे हमें फोकस भी बहुत बहुत ज्यादा करना पड़ेगा। सो गाइस, आज मैं आप लोगों को एक नहीं, दो नहीं, बल्कि तीन ऐसे ऐसे तरीके बताऊंगा Reading Comprehension सॉल्व करने के, कि अगर ये तीनों तरीके आपने अच्छे से डिलीजेंट होके हार्डवर्क करा इनके ऊपर, तो एक बात की मैं गारंटी लेने के लिए तैयार हूं, मैं अपना लिख के देने के लिए तैयार हूं आप लोगों को कि अगर ये चीजें जो आज मैं आप लोगों को बता रहा हूं, अगर आप लोग एक महीने तक करते हैं, मात्र एक महीने तक, तो आपका Reading Comprehension वाला पोर्शन बहुत अच्छा हो जाएगा। और आप वापस आके बताएंगे कि सर इस Reading Comprehension की वजह से अब हमारा इंग्लिश में भी स्कोर इंप्रूव होने लग गया। सो बहुत मजा आने वाला है आज की वीडियो में और बहुत ज्यादा नॉलेजेबल और बहुत डीप वीडियो होने वाला है। और एक और बात कि भाई जो चीजें मैं आज आपको यहाँ बताऊंगा पूरे यूट्यूब पे आपको कहीं भी और देखने को नहीं मिलेंगी। सो बहुत ध्यान से देखिएगा। और एक चीज और बोलूंगा कि हर चीज के नोट्स जरूर बनाइएगा, नहीं तो फिर आपको बार बार घूम घूम के इस वीडियो पे वापस आना पड़ेगा और आपका टाइम वेस्ट होगा, ठीक है। और अगर आपको आज का वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, ज्यादा से ज्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करिएगा। और अगर आप पहली बार चैनल को विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, राइट। चलिए चालू करते हैं। गाइस देखो हमारा Reading Comprehension होता है तो सबसे पहले हमने आज का टाइटल रखा है कि how to get ninety percent marks in reading comprehension. और एक चीज और लिख देता हूं उसके नीचे, और वो है कॉन्फिडेंटली। Because हम Reading Comprehension जब भी अटेम्प्ट करने जाते हैं ना, हमारा कॉन्फिडेंस बहुत लो होता है और हमें जाने से पहले ऐसा लगता है अटेम्प्ट करने से पहले कि हमसे नहीं बन पाएगा। बट आज की इस क्लास के बाद आपके अंदर अच्छा खासा कॉन्फिडेंस आ जाएगा और इन चीजों को फॉलो करिए, कॉन्फिडेंस आपका लगातार इंप्रूव होता रहेगा।
देखो, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो Reading Comprehension में अच्छा स्कोर नहीं कर पाते, because वो क्या है, Reading Comprehension को रीडिंग से कंपेयर करते हैं कि भाई अगर हमारी रीडिंग अच्छी है तो हमारा Reading Comprehension भी अच्छा हो जाएगा, जो कि काफी हद तक बात सही है। बट गाइस, इसके साथ एक और चीज जो इंपॉर्टेंट है वो ये हमारा समझना कि भाई reading comprehension is a skill, ये एक स्किल डिमांड करता है। भाई अगर आप ये नहीं समझेंगे कि Reading Comprehension हमसे चाहता क्यों है, भाई एग्जामिनर क्यों ऐसा है कि भाई हमें इस पेपर में Reading Comprehension देता है, वो कुछ और भी तो दे सकता था। Reading Comprehension देने के पीछे एक बहुत बड़ा रीजन होता है और इसी के लिए हमें एक प्रॉपर स्किल सीखने की जरूरत है जो Reading Comprehension में अप्लाई कर सकते हैं। देखो, 3 स्टेप प्रोसेस क्या होता है, इसमें सबसे पहले हमें रीडिंग करना होता है, फिर उसमें सेंस करना होता है कि भाई ऑथर क्या बोलना चाहता है, ऑथर क्यों बोल रहा है, भाई ऑथर ने ये वाला Reading Comprehension क्यों लिखा होगा, ये वाला आर्टिकल क्यों लिखा होगा, ये वाला एडिटोरियल क्यों लिखा होगा, और हमें इससे पढ़ के क्या समझ आया। फिर हमें सेंस करना होता है और फाइनल सॉल्विंग करनी होती है। अब देखो प्रॉब्लम क्या होती है इसमें कि भाई सिंपल सिंपल वाले क्वेश्चन तो काफी बच्चे कर भी लेते हैं, जो होते हैं ना नॉर्मल कीवर्ड बेस वाले क्वेश्चन होते हैं वो मैक्सिमम बच्चे सही से कर लेते हैं। बट प्रॉब्लम वहां आती है जहां पे Reading Comprehension का लेवल हो जाता है थोड़ा इंक्रीज, और अब बच्चों से बोला जाता है कि भाई आप इन्फेरेंस करके बताओ क्या होता है, इन्फेरेंस क्या होगा इस Reading Comprehension का, कंक्लूजन क्या होगा इस Reading Comprehension का, या बोलते हैं कॉज एंड इफेक्ट क्या होगा। तो यहाँ पे सबसे ज्यादा बच्चों को प्रॉब्लम आती है इस आड़े टेढ़े टाइप के क्वेश्चंस में। तो आज इन सारी चीजों के बारे में बहुत डिटेल में बात करेंगे। चलिए चालू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं that what do we have to do in reading. देखो, आप में से बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जिनका ये डाउट होगा कि सर हम कई जगहों पे देखते हैं तो कुछ टीचर बोलते हैं कि पहले Reading Comprehension पढ़ो, वहीं कुछ टीचर ये बोलते हैं कि पहले क्वेश्चंस पढ़ो। तो हमें ये नहीं समझ आता कि पहले हम Reading Comprehension पढ़े या हम क्वेश्चन पढ़े। अच्छा, आप मुझे ये जरूर बताना कि क्या आपको भी ये डाउट रहता है कि नहीं कि हम पहले Reading Comprehension से चालू करें या फिर क्वेश्चन से पढ़ना चालू करें। देखो, मैं आपको इसका बहुत अच्छा और बहुत सरल और एक प्रूफ करके आंसर देता हूं कि आपको क्या करना है। देखो, Reading Comprehension ना हमारे एग्जामिनेशन में टोटल 3 टाइप्स के आते हैं। पहला वाला मैं बोल सकता हूँ ईजी Reading Comprehension, जो थोड़ा ईजी होता है, स्टोरी बेस्ड होता है और थोड़ा लेंदी होता है, मतलब पढ़ने में बहुत ईजी होता है, मतलब होता है ना स्टोरी बेस्ड। इस टाइप के Reading Comprehension आपको प्रीलिम्स में देखने को मिलेंगे और ssc के टीयर 1 में भी देखने को मिलते हैं। बट ये थोड़े लेंदी होती है, स्टोरी बेस्ड होते हैं बिल्कुल। जैसे फॉर एग्जांपल हम बोले वो कौआ और वो जो गमले वाली स्टोरी है ना कि भाई उसने पॉट में कंकड़ डाल डाल के वो पानी ऊपर ले आया, या रैबिट और टॉर्टोइज वाली स्टोरी जो बिल्कुल ईजी होती है, मतलब उनका ऐसा होता है ज्यादा दिमाग नहीं लगाना, बस रीड करते जाओ करते जाओ और जो जो वो बोल रहा है हम समझ जाएंगे। फिर यहाँ पे हम क्या करते हैं, यहाँ पे हम कीवर्ड्स को पकड़ लेते हैं और कीवर्ड्स को पकड़ के यहाँ पे हम क्वेश्चंस का रिप्लाई कर देते हैं। तो ये हो गई पहली कैटेगरी। दूसरी कैटेगरी होती है जो मॉडरेट लेवल के होते हैं, मतलब Reading Comprehension थोड़े लेंदी होते हैं, प्लस इनकी जो वोकैबुलरी और ग्रामर वाला पोर्शन होता है वो हाई हो जाता है, मतलब मुश्किल वोकैबुलरी आ जाती है, मुश्किल ग्रामर आ जाती है और लेंथ भी अच्छी खासी होती है। तो ये आपको ज़्यादातर मेंस में देखने को मिलते हैं, या जब कभी-कभी हमारा प्रीलिम्स बहुत मुश्किल आ जाता है तब इस लेवल की आपको Reading Comprehension देखने को मिलेंगे।
थर्ड कैटेगरी होती है हमारी Reading Comprehension की डिफिकल्ट। डिफिकल्ट मतलब इनकी जो लेंथ होती है ना वो बहुत छोटी होती है, मतलब यहाँ पे शायद दो या तीन पैराग्राफ होते हैं, बट इनकी जो वोकैबुलरी होती है, यहाँ जो ग्रामर होती है, प्लस यहाँ पे जो सेंटेंस फॉर्मेशन होता है, भाई साहब ये इतना मुश्किल होता है कि अगर आपने Reading Comprehension में महारत हासिल नहीं करी ना तो भाई डिफिकल्ट वाले तो आप भूल जाओ। और ऊपर से इनके क्वेश्चन बहुत मुश्किल आते हैं, इन्फरेंस वाले, कॉज एंड इफेक्ट वाले, कंक्लूजन वाले, अफर्मेशंस वाले, मतलब करना बहुत मुश्किल हो जाता है। देखो मैं आपको बताता हूँ किस तरीके से करोगे। देखो जब भी आपके सामने इजी Reading Comprehension आया है, मतलब जो स्टोरी बेस्ड Reading Comprehension आया है, तो हमेशा यहाँ पे हमें कीवर्ड्स के पीछे जाना होता है। कीवर्ड से हमें हमेशा क्वेश्चंस को सॉल्व करना है, क्वेश्चंस में, Reading Comprehension में कीवर्ड्स पकड़ने। तो यहाँ हमारा करने का तरीका क्या होना चाहिए भाई, यहाँ पे आप हमेशा पहले क्वेश्चंस को पढ़ोगे और उसके बाद Reading Comprehension. भाई आप क्वेश्चंस को पढ़ोगे, यहाँ पे कीवर्ड्स नोट डाउन करोगे क्वेश्चंस के, और उसके बाद जल्दी जल्दी Reading Comprehension करके उसके आंसर्स मार्क कर दोगे। ये इजी वाले की बात हुई। अब अगर मॉडरेट लेवल का आता है जिसका वोकैबुलरी मुश्किल है, प्लस ग्रामर थोड़ा मुश्किल है, थोड़ा लेंदी है, तो यहाँ पे आप करोगे स्किमिंग प्लस पैराफ्रेजिंग। पैराफ्रेजिंग, ये स्किमिंग प्लस पैराफ्रेजिंग, ये दो चीजें करोगे आप जब भी मॉडरेट लेवल चीज आएंगी। इनको और मैं समझाऊंगा, मैं आपको डिटेल में आज समझाऊंगा कि भाई स्किमिंग क्या होती है, पैराफ्रेजिंग क्या होती है और इनको किस तरीके से करना है, ये भी अभी आगे बहुत डिटेल में समझाऊंगा। और तीसरी चीज होती है अगर डिफिकल्ट Reading Comprehension आ गया तो भाई यहाँ पे आपको बस एक ही चीज करनी पड़ेगी कि हर एक लाइन को, हर एक वर्ड को अच्छे से रीड करो, हर एक चीज को बहुत अच्छे से और ध्यानपूर्वक और बहुत आराम से रीड करो। इसको सॉल्व करने का बस एक ही तरीका है कि इनको रीडिंग करो। कैटेगराइजेशन समझ आया? इजी होगा तो कीवर्ड्स करेंगे और पहले क्वेश्चन करेंगे, फिर Reading Comprehension की तरफ जाएंगे। अगर मॉडरेट होगा तो हम स्किमिंग करेंगे, बट इसमें पहले हम Reading Comprehension करेंगे और उसके बाद क्वेश्चंस करेंगे। और तीसरा डिफिकल्ट है तो हमारे पास और कोई ऑप्शन ही नहीं है, पहले Reading Comprehension के बाद ही हम क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। सीक्वेंस समझ आ गया हमें। अब बात करते हैं कि सर आपने हमें ये बोला कि स्किमिंग करना है, तो स्किमिंग किस तरीके से करना होता है। तो देखो आपकी स्क्रीन पे ना अभी एक Reading Comprehension है, जल्दी से आप लोग वीडियो को पॉज करो, एक पैरा जल्दी से एक मिनट में पढ़ के वापस आ जाओ, पॉज करके जल्दी पढ़ो। अब गाइज I hope कि आपने अभी तक इस पैसेज को पढ़ लिया होगा और आपको मोटा मोटा इसका मतलब भी समझ आ गया होगा। गाइज ये एक न्यूज़पेपर का आर्टिकल है, ठीक है, एडिटोरियल मान लो, एडिटोरियल है जिसकी लैंग्वेज काफी हो सकता है बच्चों को थोड़ी प्रॉब्लमेटिक भी लगे because editorial से है, बट पढ़ना बहुत ईजी था। अब आपने जब इसको पढ़ा, पूरा वर्ड टू वर्ड पढ़ा, तो हमने देखा यार हमें मान के चलो लगे 50 सेकंड्स, या अच्छी रीडिंग होगी तो 30 सेकंड्स में भी पढ़ लिया होगा। अब मैं आपको बोलता हूं कि जो जो चीजें बस मैंने हाईलाइट करी है आप उस उस चीज को पढ़ो। जितनी चीजें मैंने अंडरलाइन करी है यहाँ पे देखो, अंडरलाइन अंडरलाइन अंडरलाइन, बस अंडरलाइन वाली चीजों को पढ़ो और देखो सेम वही मीनिंग निकलेगा जो आपने पूरा पढ़ने के बाद निकाला होगा, सेम वही मीनिंग निकलेगा। बट यहाँ पे हमने कितनी सारी चीजों को देखो ओमिट कर दिया, कितनी सारी चीजों को हमने यहाँ पे स्किप कर दिया, रीड ही नहीं करा। Nirmala Sitharaman promised once in a century budget raised hope. भाई निर्मला सीतारमन ने कोई प्रॉमिस करा once in a century budget नाम की चीज का, जिसने हमारी होप्स बढ़ा दी।
इसके बाद एक्सपेक्टेशन जो कंट्री में थी वो took her at her word, मतलब उसने उनको उनकी बातों पे, मतलब जो उन्होंने बोला, जो इतनी एक्सपेक्टेशंस बढ़ा के वो लेके आए, उन पूरी कंट्री ने वो एक्सपेक्टेशंस उनसे बांध ली। आगे लिखा है despite her hype, despite the hype, मतलब जो इतना हाइप बनाने के डिस्पाइट भी एक्सपेक्टेशंस लो थे बिकॉज गवर्नमेंट का जो रेवेन्यू है वो कोलैप्स हो चुका है due to COVID nineteen lockdown, leaving little fiscal margin for policy manoeuvre, population suffered. मतलब कहने का मतलब क्या है कि भाई निर्मला सीतारमन ने एक अच्छा खासा once in a century type का बजट वादा करा था, प्रॉमिस करा था, जिसकी वजह से पूरी कंट्री में सब लोगों की होप्स बहुत ज्यादा बढ़ गई। बट प्रॉब्लम यह है कि भाई अभी जो कोविड लॉकडाउन लगा था इसकी वजह से सरकार के पास पैसा ही नहीं है कुछ भी करने का, तो सारी की सारी पॉपुलेशन सफर करी। अब देखो यहाँ पे क्या हुआ भाई, अगर मैं इस पूरे पूरे पैसेज की बात करूं तो इस पूरे पैसेज में वर्ड टू वर्ड अगर हम रीड करने जाते हैं तो यहाँ पे आपको टोटल मिलते हैं 84 वर्ड्स, बट जितने वर्ड्स मैंने हाईलाइट करे वो है टोटल 39। और भाई इसी चीज को बोला जाता है स्किमिंग करना। स्किमिंग करना मतलब क्या होता है, अनइम्पॉर्टेंट वर्ड्स हम स्किप कर देते हैं, छोड़ देते हैं। अनइम्पॉर्टेंट मतलब भाई अगर किसी बंदे का नाम लिखा है, जैसे यहाँ पे लिखा है निर्मला सीतारमन, ये इंपॉर्टेंट है, बट इनकी डेजिग्नेशन जैसे यहाँ पे लिखा है यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर, तो ये इंपॉर्टेंट नहीं है। ऐसे ही अगर मान के चलो यहाँ पे कोई नंबर्स आते हैं, कोई नंबर आ गया, कोई फैक्ट आ गया, कोई फिगर आ गया, ये सारी चीजें हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। देखो जैसे यहाँ पे आप देखोगे तो ये 3 मंथ्स लिखा है, तो मैंने देखो इसको हाईलाइट नहीं करा। यहाँ पे पॉपुलेशन लिखी है 1.3 बिलियन, तो मैंने इसको हाईलाइट नहीं करा। तो जितने भी नंबर्स होते हैं, फैक्ट्स होते हैं, फिगर्स होते हैं, इन सब चीजों को आपको ओमिट करना है, इनमें से कोई भी चीज नहीं पढ़नी। इसके बाद इज हो गया, आर हो गया, दा हो गया, ये सारी चीजें हमें स्किप करनी होती हैं। इसके साथ बाकी सारी चीजें मान के चलो हो गया, जनरली एक वर्ड होता है, ये हमें स्किप करना होता है। मतलब ये चीजें आपको बाय रीडिंग बाय रीडिंग आएंगी, ये आपको थोड़ा एक्सपीरियंस के साथ आएगा। बट यहाँ पे मैंने आपको इस Reading Comprehension के थ्रू समझाने की कोशिश करी कि किस तरीके से आप स्किमिंग को और अच्छा कर सकते हो। और देखो अगर आप यहाँ पे सही से स्किमिंग करते तो 84 वर्ड्स की बजाय आपको बस 39 वर्ड्स पढ़ने पड़ते, मतलब आधे से भी कम पैसेज, मतलब 53.5, मतलब आपको बस 46% पैसेज पढ़ के आप इसको बिल्कुल सही मीनिंग निकाल पाते। समझ आया ना भाई स्किमिंग कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है और स्किमिंग कितना जल्दी हो सकता है अगर आप सही तरीके से समझ जाओ। तो ये एक तरीका है स्किमिंग करने का। प्लस एक और चीज होती है, उसको बोला जाता है पैराफ्रेजिंग। पैराफ्रेजिंग, अब आप बोलोगे सर स्किमिंग समझ आ गया, बट व्हाट इज पैराफ्रेजिंग? तो देखो पैराफ्रेजिंग क्या होता है कि भाई Reading Comprehension में अकेले एक पैराग्राफ तो आएगा नहीं भाई, 1 2 3 4 कितने भी पैराग्राफ्स आ सकते हैं वहां पे। तो हमें क्या करना होता है, इन सारे पैराग्राफ्स को लिंक करना होता है एक दूसरे से। भाई पहला पैराग्राफ और दूसरा पैराग्राफ कंबाइन कैसे होंगे, भाई क्यों ऑथर ने पहले पैराग्राफ के बाद ही दूसरा पैराग्राफ लिखा, फिर तीसरे पैराग्राफ में और दूसरे पैराग्राफ में क्या कनेक्शन है, वैसे ही चौथे पैराग्राफ में और तीसरे पैराग्राफ में क्या कनेक्शन है। हमें ये पैराग्राफ के बीच में कनेक्शंस बिठाना होता है।
इस वजह से जब हम स्किमिंग करते हैं तो इसके बाद हमारी ये कोशिश रहनी चाहिए कि हर पैसेज की हम समरी निकालें और अपने वर्ड्स में अपने दिमाग में नोट डाउन करने की कोशिश करें, ठीक है। अब इनिशियल डेज में मैं क्या करता था, मैं क्या करता था, देखो मुझे ज़्यादा से याद तो रहती नहीं थी, तो मैं क्या करता था, सारी चीज़ों को ना नोट्स बना लेता था जल्दी जल्दी, पेपर पे लिख लेता था। मान के चलो यहाँ पे मैंने पैरा, पहला पैराग्राफ पढ़ा, यही लिखा है, तो मैं यहाँ पे दिमाग में रखता था भाई इन्होंने एक बजट दिया होगा, मतलब ऐसे लिख लेता था मैं कोने में कि इन्होंने एक बजट दिया था जिसकी एक्सपेक्टेशंस बहुत ज़्यादा थी, बट वो बहुत ही बेकार निकला और किसी लोगों की मदद नहीं हुई और बहुत ज़्यादा जो पॉपुलेशन है वो सफ़र कर रही है, मतलब लोग परेशान है बहुत ज़्यादा। तो ऐसे शॉर्ट में अपने नोट्स बना लेता था कि भाई पैरा, पहले पैराग्राफ में ऐसा लिखा है, बजट की बात हुई है, एक्सपेक्टेशंस लोगों की बहुत ज़्यादा थी पर फाइनली लोग बहुत ज़्यादा परेशान हुए हैं। ऐसे ही मैं दूसरा पैसेज पढ़ता था, मान के चलो दूसरे पैसेज में ऑथर ने कुछ और बोला है, तो मैं अगेन यहाँ पे उसकी शॉर्ट समरी लिखता था। फाइनली आखिरी में आते आते मुझे समझ आता था कि भाई पहले बजट की बात हुई है, फिर लोग परेशान हुए हैं, फिर लोगों ने आक्रोश दिखाया, भाई हो सकता है उसके बाद राजभवन के सामने, पार्लियामेंट के सामने लोगों ने धरने करे, फिर उसके बाद उनके ऊपर लाठी चार्ज हुआ, तो ये पूरा एक स्टोरी बनने लग जाता है। और फिर चाहे फिर कितना भी मुश्किल Reading Comprehension हो, आप वो होता है ना स्टोरी बेस्ड जो हमने बात करी, वो टॉर्टोइज टर्टल या क्रो और वो वाटर वाली स्टोरी, उस तरीके से उस फेज में आप पहुंच जाओगे कि मुश्किल से मुश्किल Reading Comprehension को भी आप स्टोरीज में कन्वर्ट कर पाओगे। कहने का मतलब ये है, अगर मैं आपको शॉर्ट में बताऊं कि सबसे पहले आपको करनी है चीजों में स्किमिंग, मॉडरेट लेवल वाले Reading Comprehension के बारे में बता रहा हूं। स्किमिंग करने के बाद आपको कोशिश करनी है कि आप हर पैसेज की डिफरेंट समरी लिख पाओ और हर एक पैराग्राफ को आप अलग Reading Comprehension मान के चलो। मतलब अगर एक पैसेज में पांच Reading Comprehension है, भाई एक दो तीन चार पांच, तो आप ये मानो ये एक अलग चीज है, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा और पांचवा, और उसके बाद हम फिर इनको कनेक्ट करने जाएंगे जिससे हम एक स्टोरी डेवलप कर पाएंगे कि भाई ऑथर ने क्या स्टोरी बनाई है और क्या सोच के ये स्टोरी लिखी होगी। फाइन, सो आई होप कि आपको ये स्किमिंग वाला पार्ट और ये पैराफ्रेजिंग वाला पार्ट समझ आया होगा, कैसे आपको स्किमिंग करके चीजों की समरी बनानी है। समरी छोटी होनी चाहिए, एक लाइन की या मैक्सिमम दो लाइन की, और उसके बाद उन समरीज को हम कनेक्ट करेंगे और एक प्रॉपर स्टोरी का फॉर्म देंगे उस पूरे Reading Comprehension को। ठीक है, Reading Comprehension समझ आ गया। अब इसके बाद बहुत सारे बच्चों का डाउट होगा कि सर रीडिंग तो ठीक है बट हमारी वोकैब बिल्कुल अच्छी नहीं है, ना हमारी वोकैब इंप्रूव हो रही है, हम इतनी सारी रीडिंग कर रहे हैं फिर भी हमारे वोकैब के नंबर नहीं आते। तो देखो, आपको बहुत सरल भाषा में इसका रिप्लाई करता हूं कि अगर आपको वोकैब बिल्कुल ही समझ नहीं आ रही है और रीडिंग करने के बाद भी आपका वोकैब इंप्रूव नहीं हो रहा है, तो देखो सबसे पहले मेरा ये एडवाइस है आपको कि भाई मैंने कभी खुद से भी वोकैब ज्यादा ध्यान से नहीं पढ़ा। भाई मैं हमेशा क्या करता था कि जब भी मुझे मान के चलो कोई एक ऐसा वर्ड है जो बिल्कुल समझ नहीं आता था, तो मैं क्या करता था, उस सेंटेंस का कॉन्टेक्स्ट समझने की कोशिश करता था कि चलो भाई मुझे एक वर्ड समझ नहीं आया तो कोई बात नहीं है, बट भाई वो सेंटेंस क्या कहना चाहता है।
भाई मान के चलो कि भाई फला फला एक बंदा है, मान के चलो चेतन, मैं बोलता हूँ भाई चेतन करके एक बच्चा है जो पढ़ाई में बहुत अच्छा है पर पढ़ता नहीं है, भाई पूरे दिन इधर उधर खेलता रहता है, मस्ती मजाक करता रहता है, लोगों को परेशान करता है, इसके घर वाले भी इससे बहुत परेशान है, ये बिल्कुल पढ़ाई नहीं करता, स्कूल में भी इसकी बहुत कंप्लेंट्स आती हैं, ठीक है। और फाइनली मान के चलो इसी पैसेज में नीचे जाके ऑथर ने लिखा है कि भाई Chetan is ludicrous in nature, ludicrous in nature. अब मुझे भाई इस ल्यूडिक्रस का मतलब नहीं आता, बट मैं सेंस कैसे समझूंगा, कॉन्टेक्स्ट क्या समझूंगा? भाई मैं बोलूंगा कि अभी तक ऑथर ना इसकी बेइज्जती कर रहा है, इसकी मतलब प्रॉब्लम्स गिनवा रहा है, ऑथर इससे परेशान है कुल मिला के, है ना। तो मैं क्या बोलूंगा भाई यहाँ पे लिखा है ल्यूडिक्रस, तो मतलब हो ना हो इस ल्यूडिक्रस का जो मतलब होगा ना वो एक नेगेटिव सेंस में होगा, नेगेटिव सेंस होगा, कुछ उल्टा वर्ड होगा, ये सही चीज नहीं होगी। अब नेगेटिव से कुछ भी बोल दो भाई, ल्यूडिक्रस है मतलब परेशान करता है, इडियट है, स्टूपिड है, बेवकूफ है, जाहिल है, कुछ भी बोल सकता है ऑथर यहाँ पे, बट ऑथर चेतन को लेके यहाँ पे कुछ ऐसी बात बोलेगा जो उसके ऊपर वाली चीजों को जस्टिफाई करेगी। तो मैं क्या बोल सकता हूँ कि भाई हो ना हो ludicrous is a negative word. जैसे ही आपको ये समझ आ गया कि ludicrous is a negative word, बस आपको इसके आगे चाहे वोकैब का मतलब ना भी आता हो तब भी आप इसके वोकैब के आंसर को काफी हद तक मार्क कर पाएंगे। फाइन। तो देखो वोकैब करने का एक तरीका यह है कि आप कॉन्टेक्स्ट से जा सकते हो, दूसरा तरीका यह है कि भाई आप बुक पढ़ सकते हो वर्ड पावर मेड इजी, ठीक है। अब अगर देखो आप लोगों को वर्ड पावर मेड इजी पढ़ रहे हो बट स्टिल समझ नहीं आ रहा है कि इस बुक को कैसे पढ़ना है, तो नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना, तो मैं अगला एक प्रॉपर डेडिकेट सेशन लेके आ जाऊंगा जहां पे हम प्रॉपर बात करेंगे डिटेल में कि भाई वर्ड पावर मेड इजी को हमें कैसे अप्रोच करना है और इसको मैक्सिमम यूटिलाइज हम कैसे कर सकते हैं। वो अगर आपको चाहिए तो नीचे कॉमेंट सेक्शन में मुझे बताइए। फाइन। <clears throat> तो यहाँ तक हमने बात कर ली कि हमें रीडिंग वाला पोर्शन अच्छा कैसे करना है, कैसे हमें स्किमिंग करनी है, कैसे हमें समरी लिखनी है और कैसे हमें पैराफ्रेजिंग करनी है। I hope ये चीजें आपको काफी हद तक अब क्लियर हो चुकी होंगी। अब बात करते हैं अपने सेकंड पॉइंट की कि भाई हमें सेंस कैसे निकालना है। देखो जब हमने पूरा Reading Comprehension पढ़ा, हमने पूरा Reading Comprehension पढ़ा, उसके स्किमिंग करी, प्लस समरी लिखी, प्लस पैराफ्रेजिंग करी, बट इतना सब करने का हमारा मतलब क्या था भाई, हमने क्यों ये सब करा, क्या सेंस बनता है कि हम इतना सब कुछ करें? Because भाई पूरा Reading Comprehension पढ़ने के पीछे आपका बस एकमात्र उद्देश्य होना चाहिए कि भाई आपको ऑथर के इमोशंस को समझना है, प्लस आपके ऑथर को फीलिंग को समझना है। भाई आप कितना भी कुछ भी कर लो, जिस दिन तक आप ऑथर के इमोशंस और फीलिंग्स को नहीं समझ पाओगे ना, मान के चलो कि आप Reading Comprehension में कभी भी अच्छा स्कोर नहीं कर पाओगे और फिर वही स्कोर करते रहोगे 3 या 4 नंबर 10 में से। हमेशा सबसे पहला एम जो हमारा रहना चाहिए, स्किमिंग करा, समरी लिखी, पैराफ्रेजिंग करा, बट मेन जो मेरा फोकस होना चाहिए वो ये कि मैं कैसे ऑथर का इमोशन और फीलिंग समझने की कोशिश करूं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको यहाँ पे एग्जाम्पल देता हूं, अभी एक मूवी आई थी कश्मीर फाइल्स, I hope सारे बच्चों ने देख ली होगी। अब हुआ क्या कि ये एक बहुत ही कंट्रोवर्शियल टॉपिक के ऊपर थी, तो इसके ऊपर दोनों टाइप के मतलब दोनों पक्षों ने बहुत बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया। भाई कुछ लोग थे जो इस मूवी को देख के बहुत पॉजिटिव रिव्यूज दे रहे थे और कुछ लोग थे जो इस मूवी को देख के बहुत नेगेटिव रिव्यूज दे रहे थे।
जो पॉजिटिव रिव्यूज वाले थे वो क्या कर रहे थे कि भाई ये मूवी बहुत ही अच्छी बनाई गई है, इसमें सारे पात्रों को, सारे कैरेक्टर्स को बिल्कुल अच्छे से जस्टिफाई करा गया है, बिल्कुल सही बात है कि कश्मीर में कश्मीरी पंडित बहुत ज़्यादा परेशान है, वो बहुत सफ़र कर रहे हैं, उनकी बहुत दुर्गति हो रही है, ये वो, मैं खुद कश्मीरी पंडित हूँ, मैंने भी ये सब झेला है। मतलब पॉजिटिव वाले क्या करेंगे, उसमें और बढ़ चढ़ के अपने भी पॉइंट्स डालेंगे, नहीं बहुत हालत खराब है, उनको स्कूल में नहीं आने देते, हॉस्पिटल में नहीं जाने देते, समझ आया? तो इस तरीके की चीज़ें चलेंगी। वहीं जो नेगेटिव पॉइंट है वो क्या बोलेंगे कि भाई ऐसा कुछ नहीं है, बिल्कुल झूठ बोल रहे हैं ये लोग, हमेशा से कश्मीरी पंडित बिल्कुल मिलजुल के रहते आए हैं कश्मीर में, बहुत अच्छा सभ्य माहौल है कश्मीर में आज भी लेके लोगों को, सब लोग कहीं पे भी जा सकते हैं, आ सकते हैं, सबके स्कूल खुले हैं, हॉस्पिटल खुले हैं, रोडों पे सब लोग निकलते हैं, तो बिल्कुल गलत मूवी बनाई गई है, इस मूवी को तो थिएटर में से हटा देना चाहिए, उसके ऊपर इस मूवी के ऊपर बैन लगा देना चाहिए। दोनों पक्षों की बातें ऐसी होंगी। बट जब आप सेंस समझोगे चीजों का, जब आप ये समझोगे कि भाई वो ऑथर पॉजिटिव में बात कर रहा है या नेगेटिव में, और अगर मैं आपको अब क्वेश्चन दे दूं कि भाई मुझे बताओ what is the inference of this reading comprehension, और नीचे मैं ऑप्शन दूं ऑप्शन ए कि भाई ये वाला ऑथर बहुत खुश है, ऑप्शन बी ऑथर बहुत गुस्से में है, ऑप्शन सी ऑथर तारीफ कर रहा है, और या option D both A and C. अब अगर आप बोलोगे कि सर यहाँ पे अगर ऑथर ने तारीफ करी है, मान के चलो ऑथर पॉजिटिव रिव्यू वाला है, तो हम क्या बोलेंगे, ऑथर खुश था और ऑथर तारीफ भी कर रहा था, मतलब आंसर क्या हो गया option Delhi both A and C. वहीं अगर मैं बोलूं कि भाई ऑथर नेगेटिव था, प्योरली बस और बस बुराई कर रहा था इस मूवी की, तो मैं क्या बोलूंगा, राइट आंसर क्या हो गया ऑप्शन बॉम्बे, ऑथर बहुत गुस्से में था, ऑथर को नफरत है इस मूवी से। समझ आया? तो सबसे पहला एम, जो सबसे पहला उद्देश्य आपको होना चाहिए वो ये कि भाई आपको ऑथर का इमोशन प्लस फीलिंग समझना है। अब देखो ये जो चीज़ है ना आपकी कभी भी एक रात में आप डेवलप नहीं कर सकते, या कुछ Reading Comprehension आप पढ़ के डेवलप नहीं कर सकते। तो इसके लिए मैं आपको एडवाइस करूंगा कि आप लोग कोशिश करो कि एटलीस्ट 3 से 4 Reading Comprehension डेली बेसिस पे पढ़ना चालू करो, एटलीस्ट 1 से 2 महीने तक। 1 से 2 महीने तक आप 3 से 4 Reading Comprehension पढ़ो, ठीक है। और हमेशा अपना बस एक ही उद्देश्य रखा करो अपने मन में कि मुझे वहां पे ऑथर का फीलिंग और इमोशन समझना है। देखो आप कई बार देखते होंगे कि अलग-अलग एडिटोरियल्स होते हैं। अब एडिटोरियल दोनों तरफ के होते हैं, मान के चलो कोई पॉलिटिकल एडिटोरियल है तो भाई वो एडिटोरियल कांग्रेस के नेता भी लिखेंगे और वो सेम एडिटोरियल बीजेपी के नेता भी लिखेंगे। अब भाई कांग्रेस वाले ने अगर कोई एडिटोरियल लिखा और वो आपके एग्जाम में आ गया तो भाई हमें क्या पता चलेगा कि भाई हो ना हो यहाँ पे नेगेटिव व्यूज ही हमें देखने को मिलने वाले हैं। वहीं बीजेपी की सरकार ने कुछ करा और बीजेपी वाले नेता ने एडिटोरियल लिखा है तो भाई हमें ऑब्वियसली पता है कि हमें वहां पे पॉजिटिव रिव्यूज ही देखने को मिलने वाले हैं। तो सबसे पहले जो आपको पकड़ना है वो है इमोशन प्लस फीलिंग, और ये आप कब पकड़ पाओगे, जब आप प्रॉपर तरीके से समरी करना चालू करोगे और उसके बाद पैराफ्रेजिंग करना चालू करोगे। सो गाइज आई होप कि यहाँ पे थोड़ा सेंस बन रहा है चीजों का जो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, और मैं लिंक करते हुए चल रहा हूँ चीजों को कि कैसे आप उस Reading Comprehension का सेंस समझ सकते हो और किस तरीके से आप उस Reading Comprehension को एक स्टोरी फॉर्मेट में प्रॉपरली सॉल्व कर सकते हो। ठीक है, इससे कितना भी मुश्किल Reading Comprehension क्यों ना आ जाए, आप उसको हमेशा अच्छे से ही सॉल्व करने वाले हो। ठीक है, इसके साथ एक और चीज होती है Reading Comprehension को लेके, उसको बोला जाता है कॉमा इफेक्ट। कॉमा इफेक्ट क्या होता है भाई? जनरली ये बोला जाता है इंग्लिश में कि जो भी चीज दो कॉमास के बीच में लिखी है वो कभी भी इंपॉर्टेंट नहीं होती है। इसका मतलब, इसको मैं आपको थोड़ा स्किमिंग वाला ही पोर्शन है उसको थोड़ा और एक्सपैंड कर रहा हूँ और एलैबोरेट करके बता रहा हूँ कि भाई स्किमिंग में टाइम में आपको क्या होता है कि अगर कोई भी चीज दो कॉमास के बीच में लिखी है तो आप इसको पूरी तरीके से स्किप कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल अगर हम ये सेंटेंस पढ़ते हैं, देखो, my aunt who is a good cook can't run as she is very old now. कहने का मतलब क्या है कि भाई कोई बंदा, उसकी एक आंट है जो भाग नहीं सकती because वो बहुत ओल्ड है, बहुत एजेड, बहुत बूढ़े हो चुके हैं, और बीच में क्या लिखा है, जो बहुत अच्छे कुक हैं। तो क्या इनका कोई लेना देना है? क्या जितने भी अच्छे कुक होते हैं क्या वो भाग नहीं पाते? ऐसा कुछ है? ऐसा बिल्कुल नहीं है। बहुत ही अनरिलेटेड कॉन्टेक्स्ट में चीजें दी गई हैं। तो हमेशा यही होता है कि जो भी चीजें आपको दो कॉमास के बीच में दी जाती हैं आप उनको 90% टाइम हमेशा स्किप कर सकते हो। तो ये स्किमिंग का थोड़ा एलैबोरेटेड पार्ट है, बट इससे आपको थोड़ा और चीजों को सेंस समझ आएगा और आप थोड़ी और ज्यादा स्पीड में रीडिंग कर पाएंगे। फाइन, तो यहां तक हमने क्या-क्या बातें कर ली भाई? यहां तक हमने बात कर ली कि भाई हमें रीडिंग कैसे करना है, हमें उसका सेंस कैसे निकालना है। अब फाइनली बात करते हैं अपने तीसरे पॉइंट की। आ, पेन का कलर चेंज कर लेते हैं। हाँ, और वो तीसरा पॉइंट है भाई सॉल्विंग। भाई हमें क्वेश्चंस को सॉल्व कैसे करना है। तो देखो इसके लिए मैं आपको बोलूंगा कि सबसे पहले ना आप डिफरेंट पैटर्न ऑफ क्वेश्चंस देखो क्या आते हैं। भाई देखो एक बिल्कुल इजी वाला Reading Comprehension आता है, वो प्योरली आपका कीवर्ड्स के बेसिस पे सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें आपको ज्यादा दिमाग तो लगाना नहीं है। जहां ज्यादा आपको दिमाग लगाना होता है वो है मॉडरेट प्लस डिफिकल्ट वाले जो Reading Comprehension आएंगे, because यहाँ पे क्वेश्चंस का जो लेवल है ना वो बहुत इंक्रीज हो जाएगा। यहाँ आपसे पूछेगा कि भाई इस Reading Comprehension का इन्फरेंस क्या है, इस पैसेज का इन्फरेंस क्या है, ऑथर का कंक्लूजन क्या है, कॉज एंड इफेक्ट क्या है, मतलब बहुत सारी अलग-अलग चीजें ऑथर यहाँ पे पूछ सकता है। ये बोल सकता है कि भाई ऐसा कोई ऑप्शन में से स्टेटमेंट चूज करो जो ऑथर के आर्ग्यूमेंट को सपोर्ट करता हो, ये वाले क्वेश्चन भी आपको देखने को मिलेंगे, सपोर्ट करता हो, या जो ऑथर के आर्ग्यूमेंट के अगेंस्ट जाता हो। ये वाले क्वेश्चन आप तब तक नहीं कर पाएंगे, गारंटी दे रहा हूं खुद के एक्सपीरियंस से, कि जब तक आप चीजों के सेंस को नहीं समझेंगे, जब तक आप ये नहीं समझेंगे कि ऑथर किसी पॉइंट को लेके पॉजिटिव बायस में है या नेगेटिव बायस में है, तब तक आप सपोर्ट और अगेंस्ट वाले क्वेश्चन कभी नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो ये अलग-अलग लेवल के अलग-अलग टाइप के आपको क्वेश्चंस करने हैं जिनकी आपको लगातार प्रैक्टिस करते ही रहनी है, आपको रुकना नहीं है, ठीक है। अब आप बोलेंगे सर ठीक है, बट प्रैक्टिस कहाँ से करें, because हमें प्री लेवल का कंटेंट हर जगह से मिलता है, बट मेंस लेवल का कंटेंट हमें कहीं पर भी नहीं मिलता है। सो गाइज मैं आपको एक सोर्स बता रहा हूं, अकेले उस सोर्स को फॉलो करें, आपके सारे के सारे मेंस और प्री लेवल की चीजों के टंटे सॉल्व हो जाएंगे। और भाई उस एक सोर्स का नाम है गाइडली का PDF Bundle. देखो गाइडली का PDF Bundle आप लोग बाय कर सकते हैं। देखो जितने लोग the alfa banker को पिछले टाइम से फॉलो कर रहे होंगे आपको ऑब्वियसली पता है कि मैं कभी भी आप लोगों के पैसे खर्च करवाने के हमेशा उल्टा अगेंस्ट रहता हूं कि भाई पैसे खर्च मत करो।
बट स्टिल ये एक ऐसी चीज़ है जो आपको लेस देन 999, शायद 999 से भी सस्ता इनका पैक है, जिसमें आपको प्री प्लस मेंस का टोटल कंटेंट मिल जाएगा। मतलब एक बार पैसा खर्च करोगे, हमेशा की टेंशन खत्म प्री प्लस मेंस के कंटेंट को लेके। इसी के साथ इनकी वेबसाइट पे ऑलरेडी कुछ ऑफ चल रहा है, और इसके साथ अगर आप एक कोड लगा लेते हैं alpha, alpha code A L F A, तो आपको एक्स्ट्रा 12% और ज्यादा ऊपर से ऑफ मिल जाएगा। तो अगर आप ये बाय करना चाहते हैं तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके बाय कर लीजिए। Because देखो it is all about practice, जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना जल्दी आपके डाउट्स क्लियर होंगे और उतनी जल्दी आपको कॉन्फिडेंस आएगा अपने अंदर। Fine guys, so I hope guys कि Reading Comprehension को लेके आज आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे और आपको एक प्रॉपर अब स्टडी प्लान, एक तरीका समझ आया होगा कि किस तरीके से आपको Reading Comprehension अप्रोच करने हैं। अगर हम थोड़ा सा जल्दी से समरी करें आज का वीडियो का, तो हमने क्या करा, सबसे पहले तीन टाइप के Reading Comprehension बाइफर्केट करें भाई, इजी, मॉडरेट, डिफिकल्ट। इसमें हमें क्या करना होता है भाई, हमने बोला इजी में हमें पहले क्वेश्चंस पढ़ने हैं, मॉडरेट में हमें पहले रीडिंग करनी है, दूसरी तरीके से बोलने तो स्किमिंग करनी है, वहीं डिफिकल्ट वाले में हमें बस और बस रीडिंग करनी है। इसके बाद हमने समझा कि स्किमिंग क्या होता है, प्लस समरी क्या होती है, प्लस पैराफ्रेजिंग क्या होती है। इसके बाद हमने समझा कि ये सब करने के बाद हम कैसे ऑथर के इमोशन प्लस फीलिंग समझ सकते हैं और फाइनली कैसे हम क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं जो वो मुश्किल इन्फरेंस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं। तो I hope आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। स्टिल अगर आपका कोई भी डाउट अभी रह गया है जिसका आपको आंसर नहीं मिला है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा और मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूंगा कि हर कमेंट का आंसर जल्दी से जल्दी कर सकूं। So guys, take care, see you then in the next video. Signing off, my name is Chirag Chopra. Take care and keep preparing.